अमिता बच्चन का सबसे बड़ा विवाद ज्यादा उलजते नहीं थे लेकिन एक बार जब राजेश खना ने उन्हें जबरन विवादों में उलजाने की कोशिश तो बिगबी ने अपनी खामोशी को एक हतियार की तरह हिस्तिमाल किया और अंदर ही अंदर खना के जड़े काट दी बिगबी से तनाव भरे रिष्टों के बाद जब खना ने उनके साथ फिल्में टुकरानी शुरू की तो उनकी जोड़ी विनोद खना के साथ जम गई विनोद खना को अमिता बच्चन के विकल्प के रूप में देखा जा रहा था कहा जाता है कि विनोद खना के बढ़ते कट से परिशान अमिता बच्चन ने ऐसी हरकत की जिसके बाद विनोत खना ने भी उनके साथ काम करना बंद कर दिया। हलांकि इस घटना को बाद में दुरगटना का नाम दे दिया गया। स्टारडम हासिल होने के बाद अमिता बच्चन का नाम कई अभिनेत्रियों से भी जुड़ने लगा। इन में सबसे संसनी खेज रहा अभिनेत्री परवीन बॉबी का नाम। ये रिलेशन कब सामने आया जब एक दिन परवीन बॉबी ने उन पर जान से मारने का आरोप लगाते हुए उन्हें कोट में घसीट लिया। ये सारे विवाद ऐसे थे जो एक स्टार के करियर के दोरान चाहे अन चाहे जुड़ी जाते हैं। लेकिन एक बार जब अभिनेतरी सयाली भगत ने अमिताब बच्चन पर एक संसनी खेज आरोप लगाया तो लोगों को पता चला कि स्टार्डम के कुछ बड़े साइड एफेक्ट्स भी होते हैं।